Press the bell icon for all the updates. Film Padmaavat release हो रही है पच्चीस जनवरी को, जहां एक और फैंस फिल्म देखने के लिए उत्साहित है, वहीं दूसरी ओर जगह जगह फिल्म को बैन किया जा रहा है। भले ही सेंसर बोर्ड ने फिल्म को हरी झंडी दे दी है, कुछ राज्यों ने सुरक्षा कारणों को मद्देनजर रखते हुए फिल्म को बैन करने का फैसला लिया है। और इस बैन से फैंस ही नहीं बल्कि मेकर्स भी परेशान हैं, क्योंकि इस बैन का असर सीधा बॉक्स ऑफिस पर पड़ेगा। Padmaavat को बड़ा घाटा हो सकता है। फिल्म राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात के बाद अब HARYANA सरकार ने भी बैन करने की ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी है। इन चार राज्यों में अब फिल्म रिलीज नहीं होगी, यानी कि फिल्म को लगभग पच्चीस परसेंट के घाटे का सामना करना पड़ सकता है। खबरों की माने तो किसी भी हिंदी फिल्म कलेक्शन में राजस्थान से पाँच से छह परसेंट की कमाई होती है, गुजरात से दस से ग्यारह परसेंट की, वहीं मध्य प्रदेश में चार से पाँच परसेंट का मुनाफा होता है। और अब जब इन मेजर हिंदी भाषा राज्यों में फिल्म रिलीज नहीं होगी तो जाहिर सी बात है कि फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस पर भारी असर पड़ेगा। यानी कि भले ही मेकर्स खुश है कि फिल्म पच्चीस जनवरी को रिलीज होगी, लेकिन उन्हें अभी बॉक्स ऑफिस पर जीत हासिल करने के लिए काफी मेहनत करनी होगी। इसी बीच खबर ये है कि ये फिल्म पच्चीस जनवरी से पहले चौबीस जनवरी की रात को दुनिया भर में रिलीज होगी पेड प्रीव्यूज के जरिए। फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है। कुल मिलाकर मेकर्स को नुकसान के लिए तैयार रहना होगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर इस साल की सबसे बड़ी हिट साबित होगी? बताएं हमें कमेंट्स के जरिए।